नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi के इस कार्यक्रम में जिसका नाम है हिंदू हिंदी में। मेरा नाम है अतुल जैन और आप सभी जानते हैं कि इस कार्यक्रम में हम क्या करते हैं। इस कार्यक्रम में हम आज के दिन के the Hindu और इंडियन एक्सप्रेस, आमतौर पे इन दो अखबारों के जो भी प्रमुख संपादकीय होते हैं उनके बारे में हम चर्चा करते हैं अपनी परीक्षा, अपने एग्जाम के दृष्टिकोण से इस बात को समझने के लिए कि भाई आ, हमारे परीक्षा में इसमें से क्या चीजें ऐसी हैं जिनको हमें समझना आवश्यक है। कई बार ये भी एक समझने वाली बात है कि कई बार जो जिन आर्टिकल्स की मैं चर्चा करता हूं उसमें ऐसी कोई खबर नहीं होती। जैसे आज एक आध आर्टिकल आएगा, मैं आपको बताऊंगा, उसमें ऐसी कोई न्यूज वर्दी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है जिसमें कोई बहुत बड़ी न्यूज है या कोई नई घटना हुई, मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूं, क्योंकि ये स्पेसिफिकली केवल एक करंट अफेयर्स का प्रोग्राम नहीं है। जैसे आपको याद होगा, अगर आप मेरा कार्यक्रम रोज देखते हैं तो कल भी आपको जो मैंने सागरिका घोष का आर्टिकल पढ़ाया था जो लोकतंत्र के बारे में था, उसमें ऐसी कोई खबर नहीं थी, कोई न्यूज नहीं थी, पर लोकतंत्र की दशा, लोकतंत्र की परिभाषा और भारत में लोकतंत्र कितना गहरा है, इस बात की एक एनालिसिस करने का कोशिश किया गया था। तो ये सारे विचार जो हैं, ये सारे थॉट्स जो हैं, ये सारे के सारे थॉट्स जरूरी हैं आपकी न सिर्फ मुख्य परीक्षा के लिए बल्कि आपके प्रीलिम्स के लिए भी, क्योंकि आप देखेंगे कि जैसे जैसे आपका प्रीलिम्स एग्जाम कॉम्प्लिकेट हो रहा है, उसमें अब जो है कई सारे ऐसे वैचारिक प्रश्न भी पूछे जाते हैं जिसमें आपको यह स्पष्ट होना चाहिए कि भाई किसी विचार का कुल तात्पर्य क्या है, वास्तविक तात्पर्य क्या है। तो इसीलिए इन विचारों को भी हम समझें, ये बहुत जरूरी है। चलिए, 30 जून है आज, महीने की आखिरी तारीख है, एक सौ उनचासवां एपिसोड है। कल हम एक नया महीना भी शुरू करेंगे और कल को हमारा डेढ़ सौवां एपिसोड भी होगा, ठीक है। और आज 30 जून होने के कारण, जैसा मैं कहता हूं हमेशा साल के मिडवे पे हम आ गए, छठे महीने का आखिरी दिन है आज। तो आ, हमारा जो P2I बैच है StudyIQ IAS का, जो हिंदी में पहली बार हो रहा है, इंग्लिश में पहले भी हो चुका है, हिंदी और अंग्रेजी में ये पहली पहली बार किया जा रहा है, ठीक है। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं एजे लाइव कोड लगा के। इसकी कीमत अब 28,999 है, ठीक है। ये कीमत जो है इस पे हजार रुपए का और डिस्काउंट दिया गया है, ये 28,999 में उपलब्ध है, मात्र 29,000 रुपए में उपलब्ध है, ठीक है। इसमें आपके प्रारंभिक परीक्षा से लेके आपके साक्षात्कार तक, आपके इंटरव्यू तक आपकी पूरी तैयारी कराई जाएगी। पहले आपका प्रीलिम्स फोकस होगा, क्योंकि इस बार जो है ये सबको समझ में आया है कि यार प्रीलिम्स परीक्षा जो है वो थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गई है, खास तौर पे सीसैट की। तो आ, मैं यहां तक भी कह रहा हूं, अब मैं पहले मैं हमेशा अब जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड या आईआईटी वगैरह के बच्चे होते थे उनको मैं कहता था कि आप सीसैट की फिक्र मत करो, आपका हो जाएगा, आप ज्यादा तैयारी उसकी मत करो। लेकिन अभी कल ही मेरी एक एनआईटी का एक छात्र है, उससे बात हो रही थी और मैं उसको मैंने उसको यही बोला कि यार सीसैट पे आपको भी सप्ताह में कम से कम तीन घंटे अब देने चाहिए, ये बहुत जरूरी है। आप भी कोई, और उसका बहुत सिंपल ट्रिक है, बहुत सिंपल तरीका है, बहुत बच्चे मेरे को मैसेज करते हैं उसके लिए। मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूं, बैंक पीओ की कोई सी भी एक किताब खरीद लो। अभी भी सीसैट आईआईटी जेई जितना मुश्किल नहीं हुआ है। ये बाजार में जो अफवाहें फैली हैं उन पर मत जाओ कि अरे अब तो आईआईटी जेई का लेवल आने लगा है और ये सब आने लगा है, वो सब अफवाहें हैं, उनको छोड़ दीजिए। परीक्षा है, परीक्षा की तैयारी करनी है, जो पूछ रहे हैं उसकी तैयारी हमें करनी पड़ेगी और करनी भी चाहिए। तो तरीका वही है, आप अगर देखेंगे तो जिस तरह के प्रश्न बैंक पीओ में आते हैं, एसबीआई पीओ वगैरह में आते हैं, आईबीपीएस के पीओ में आते हैं, प्रश्नों का स्तर बिल्कुल वही है। तो आप आईबीपीएस या एसबीआई पीओ की कोई सी भी किताब खरीद लीजिए, कोई सी भी एक किताब, और जैसे आप अपनी लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं, रमेश सिंह पढ़ते हैं, आप अपनी और दुनिया भर की किताबें आप UPSC के लिए पढ़ते हैं, वैसे ही आप उस किताब को भी पढ़ने का शेड्यूल बना लीजिए कि यार इसको पढ़ना है, इसमें दिए हुए सवालों को हल करना है। कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, आपका जो है हो जाएगा, कोई तकलीफ आपको नहीं होगी। तो हमारे कोर्स में हम सीसैट पर भी फोकस करेंगे, आपके प्रारंभिक परीक्षा पे फोकस करेंगे, प्री कम मेंस की आपको तैयारी कराई जाएगी पहले, और अगर आपका प्रारंभिक परीक्षा क्लियर होता है, जो कि प्री के कुछ दिनों बाद आपको मालूम चल जाएगा, तो फिर आपकी आगे की तैयारी ऑनलाइन नहीं होगी, उसके लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा। उसमें आपका आना जाना, रहना खाना, सारा खर्चा जो है वो संस्थान वहन करेगा, आपको इसके अतिरिक्त कुछ भी खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। वहां पे हमारे फैकल्टी मेंबर्स जो हैं वो आपको बहुत गहन तैयारी कराएंगे, इन पर्सन तैयारी कराएंगे, आपके साथ वहां रह के आपको तैयारी कराएंगे, क्योंकि मेंस के लिए उस तरह की तैयारी लगती है। उसी तरह से इंटरव्यू में आपके साथ होगा, आपके साथ पूरा विस्तृत एनालिसिस होगा। तो अगर आपको ये सब कुछ, ये सारी सुविधा आपको मिलेगी अट्ठाईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, यानी कि उनतीस हजार रुपए में, अगर आप एजे लाइव कोड लगाते हैं। याद रखिएगा, आज इस बैच से जुड़ने की आखिरी तारीख है, 30 जून है आज, शाम 6 बजे टाइम होता है क्लास का, लाइव क्लास होती है, आपको पूरा सिलेबस पढ़ाया जाता है। ठीक है, इससे जरूर जुड़ें, कोशिश करें, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो इससे जरूर जुड़ें। ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हमारे पास 8 हैं, इसकी प्रेजेंटेशन वगैरह मैं आपको भेजूंगा तो आप वहां पे देख सकते हैं कि इनका बैच कब कब से शुरू हो रहा है। ये सारे ऑप्शनल सब्जेक्ट्स आप एजे लाइव कोड लगा के 13,999 में प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, इनमें से कोई सा भी ऑप्शनल आप ले सकते हैं। सारे के सारे ऑप्शनल्स जो हैं वो हमारे बहुत ही शानदार फैकल्टी मेंबर्स, बहुत ही वरिष्ठ, बहुत ही अनुभवी फैकल्टी मेंबर्स इनको पढ़ाते हैं। ठीक है, इस क्लास की प्रेजेंटेशन या कोई और चर्चा, कोई और भी मेरे तरफ से अनाउंसमेंट होता है कि भाई मैं क्या करने वाला हूं, कुछ नया वीडियो, कोई नया विचार, वो सारे आपको मिलते हैं अतुल जैन UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पे। अतुल अंडरस्कोर UPSC मेरा इंस्टाग्राम है, Atul dot Jain at the rate study I Q dot com मेरा ईमेल आईडी है। जी, इन तरीकों से आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं और आप मेरे को बता सकते हैं, आपके कुछ विचार हैं, आपका कुछ तौर तरीका है, तो आप जो भी आपके दिमाग में विचार है, आप चर्चा करना चाहते हैं, वो आप यहां पर कर सकते हैं, इन तरीकों से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये हो गई प्रिलिमिनरी बातचीत। अब शुरू करते हैं आज का डिस्कशन, आज की क्लास। तो भाई सबसे पहली क्लास, सबसे पहला डिस्कशन जो है वो ये है कि ग्रीस में हुआ चुनाव। तो ग्रीस क्या है यार? ग्रीस एक यूरोपीय देश है और ईयू का हिस्सा है और हम जानते हैं ग्रीस के बारे में, एक बहुत ही प्राचीन ऐतिहासिक तौर पे महत्वपूर्ण देश है। तो ग्रीस में क्या था, ग्रीस के साथ इतिहास इतना, अभी हाल का अगर आप इतिहास देखें तो 2010 के आसपास ग्रीस में बेहद भारी आर्थिक संकट आया था। ग्रीस का जो आर्थिक संकट था वो इस तरह का था कि उसने धीरे धीरे बाकी यूरोप को भी अपने चपेटे में लेना शुरू कर दिया। तो 2009, 10, 11 के आसपास का जो समय था ये यूरोप के लिए बड़ा मुश्किल, बड़ा दुष्कर समय था। इस समय में बहुत सारे यूरोपीय देश जो थे वो एक बहुत गहरे आर्थिक संकट में फंसे हुए थे। ग्रीस उन सब में से सबसे ज्यादा संकटग्रस्त था। जैसे स्पेन में भी आर्थिक संकट था, आइसलैंड में आर्थिक संकट था। तो ग्रीस की तो स्थिति यहां तक हो गई थी कि ग्रीस के बारे में कहा जाने वाला था कि यह दिवालिया हो जाएगा, यह देश अब नहीं बच सकता, इस देश को अपने संपत्तियां बेचनी पड़ जाएंगी, ये देश अब जो है दिवालिया होने की कगार पर है। और वहां से फिर ग्रीस ने वापसी की। निश्चित तौर पर यूरोपियन यूनियन ने और अन्य संगठनों ने इसकी सहायता करी। वहां से ग्रीस वापसी करने की राह पे आगे बढ़ा और यह वापसी अभी भी जारी है, ये वापसी जो है अभी भी चल रही है। ग्रीस जो है अब काफी सुधर चुका है, अब ऐसे दिवालियापन या आर्थिक संकट की कगार पे ग्रीस नहीं खड़ा है, ये बात सही है। लेकिन अभी भी आज की तारीख में भी जो ग्रीस का जीडीपी है वो 2008 के जीडीपी से 20% कम है। आप सोच के देखिए कितनी विचित्र बात है। अगर आप किसी भी देश का 2008 से, भारत का आप देखोगे तो 2008 में जो जीडीपी था उससे शायद हम कई गुना हो चुके हैं। हो चुके हैं कि नहीं हो चुके? कि यार 2008 में हमारे जीडीपी की जो दशा थी उससे अब हम कई गुना आगे निकल चुके हैं। लेकिन ग्रीस में जो उनका 2008 में जीडीपी था उससे वो अभी भी 20% कम है। लेकिन उसके बाद भी मैं ये कह रहा हूं कि ग्रीस की दशा में सुधार हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि ग्रीस की दशा वास्तविकता में कैसी रही होगी, किस परिस्थिति से ग्रीस गुजरा होगा। खैर, तो ये एक प्रक्रिया है। तो अब वहां पर क्या हुआ, ये जो सज्जन जिनका फोटो मैंने आपको दिखाया है यहां पर, और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा इनका नाम है, बोलने में मेरे को भी काफी समय लगा था, आपको भी लगेगा, क्यारीकोस मित्सोटाकिस। तो क्यारीकोस छोड़ देते हैं, मित्सोटाकिस जी बोलते हैं इनको हम। तो मित्सोटाकिस साहब जो है ये ग्रीस के दूसरी बार लगातार प्रधानमंत्री चुने गए हैं। ग्रीस के 2019 से ये प्रधानमंत्री थे ग्रीस में अभी दोबारा चुनाव हुआ, तो ग्रीस में फिर क्या हुआ, और अच्छा ग्रीस में ये दोबारा अभी दो महीने पहले चुनाव हुआ था, वहां पर किसी को बहुमत नहीं मिला। इनकी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी थी पर इन्हें बहुमत नहीं मिला। तो ग्रीस में फिर एक ऐसी चुनावी प्रक्रिया होती है कि एक अलग नियम के आधार पर दोबारा चुनाव कराया जाता है। तो दो महीनों के अंतर्गत ये चुनाव दोबारा कराया गया। उसमें अब जाके मित्सोटाकिस साहब की पार्टी को 300 में से एक सौ अट्ठावन सीटें मिल गई हैं और स्पष्ट बहुमत के साथ वो अपनी सरकार बनाने वाले हैं। दूसरी बार वो सरकार बनाएंगे। मित्सोटाकिस साहब जो हैं ये एक वहां की जो रूढ़िवादी पार्टी है, जो दक्षिणपंथी दल होते हैं, जो मतलब आप ये कह सकते हैं कि बहुत लिबरल नहीं माने जाते, ऐसी पार्टी के हैं ये। तो इनकी पार्टी का नाम है न्यू डेमोक्रेसी पार्टी। ये रूढ़िवादी पार्टी है, जैसे आप एक तरह से कह सकते हैं भारत में जैसी बीजेपी है कि भाई बीजेपी बहुत लिबरल पार्टी नहीं मानी जाती। हालांकि भारत की राजनीति थोड़ी अलग तरीके की है और यूरोपियन देशों की राजनीति थोड़ी अलग तरीके की है, लेकिन तब भी अगर हम तुलना करने जाएं तो हम ऐसा कह सकते हैं जैसे भारत में एक परंपरागत दल जो है कि भाई मतलब जो थोड़ा परंपराओं में विश्वास रखता है, उस उस तरह की पार्टी जो है वो भारतीय जनता पार्टी आप कह सकते हो भारत के राजनीति के परिप्रेक्ष्य में। लगभग वैसी पार्टी है इनकी न्यू डेमोक्रेसी पार्टी, उसके ये नेता हैं और ये दोबारा चुने गए हैं। इनका जो प्रमुख चुनावी मुद्दा था वो था आर्थिक सुधार। मतलब बताने <laughs> ये तो आप गेस कर ही सकते हो कि यार जिस देश की आर्थिक हालत, जिस देश की माली हालत इतनी खराब होगी कि वहां पर जीडीपी कम कम हुआ है 2008 की तुलना में, तब भी मैं कह रहा हूं कि भारी सुधार हुआ है, तो आप समझ ही सकते हो कि यार वहां की जनता पर कितना प्रभाव पड़ा होगा, वहां के उद्योग धंधों पर कितना प्रभाव पड़ा होगा। और निश्चित तौर पे वहां के निर्वाचन में, वहां की राजनीति में आर्थिक सुधार से बड़ा तो कोई मुद्दा हो नहीं सकता। ये बात तो तय है कि यार आर्थिक सुधार, हम किस तरह से देश की आर्थिक दशा को और बेहतर करेंगे और बेहतर करेंगे, ये तो एक प्रमुख मुद्दा होना ही होना था, तो ये वहां पे मुद्दा था। ग्रीस में एक और जो प्रमुख मुद्दा था वो था शरणार्थियों को लेकर नीति, कि अन्य देशों से जो शरणार्थी यूरोपीय देशों में आते हैं उनको रखा जाए या ना रखा जाए। तो पूरे यूरोप की राजनीति में इस मुद्दे ने बहुत बड़ी एक भूमिका निभाई है। अलग अलग देशों ने अलग अलग तरह की नीतियां अपनाई हैं। कुछ देशों ने काफी लिबरल नीतियां अपनाई है कि भाई ठीक है, शरणार्थी हैं, मुश्किल परिस्थितियों में हैं, हम उनको स्वीकार करेंगे। कई देशों ने ऐसा नहीं किया। तो ग्रीस में मित्साकोविस साहब के नेतृत्व में ग्रीस ने बहुत ही कठोर शरणार्थी नीति अपनाई और शरणार्थियों को अपने यहां आने देने पर काफी प्रतिबंध लगाए। तो मित्साकोविस साहब की जो शरणार्थी को लेकर कठोर नीति है, इसको भी ग्रीस की जनता ने समर्थन दिया और ग्रीस में आखिरकार ये दोबारा विजयी हुए। हालांकि इनके चुनाव के पहले बड़ी सारी ऐसी अप्रिय घटनाएं हुई, जैसे एक नाव दुर्घटना हुई ग्रीस के बैंक्स पे जिसमें 200 से ज्यादा शरणार्थी मारे गए, जिसमें काफी सारे पाकिस्तानी थे। तो पाकिस्तान की सरकार ने भी इसकी जांच पड़ताल बैठाई, जांच इस पर शुरू की। उसको लेके पूरी दुनिया भर में मित्साकोविस साहब की जो नीतियां हैं या फिर ग्रीस की जो नीति है उसकी आलोचना हुई। ये ये तक भी कहा गया कि जब नाव डूब रही थी तो जो इनके सुरक्षा दल थे उन्होंने लोगों को बचाने के लिए कुछ नहीं किया, उन्होंने उनको डूबने दिया, ये तक भी कहा गया। लेकिन तब भी आ, काफी आलोचना हुई इस बात की लेके पूरी दुनिया भर में। इसके अलावा वहां पे अभी हाल ही में एक ट्रेन दुर्घटना हुई थी, ट्रेन दुर्घटना में सत्तावन लोग मारे गए थे। तो ऐसा माना जा रहा था कि इनका प्रभाव शायद चुनाव पे पड़ेगा, शायद पड़ा भी होगा कि जिस जिस तरह का बहुमत शायद ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे वैसा इन्हें नहीं मिला, लेकिन तब भी ये सरकार बनाने में कामयाब रहे हैं दोबारा। तो अब और कुछ वर्ष इनका नेतृत्व जो है ग्रीस को प्राप्त होगा, ग्रीस जो है इनके नेतृत्व में रहेगा। और अब इनका लक्ष्य यह है कि यार ग्रीस को विकास कर करके इन्वेस्टमेंट ग्रेड रेटिंग में लेके आना है। तो यार ये क्या होता है, जो क्रेडिट रेटिंग संस्थान होते हैं, जो क्रेडिट रेटिंग आपके जैसे स्टैंडर्ड एंड पुअर है, है ना, आपके ये सब संस्थान जो होते हैं, आपके मूडीज है, फिच है, तो ये सारे संस्थान जो होते हैं ये देशों को रेटिंग देते हैं कि यार इन देशों में निवेश करना कितना सुरक्षित है। तो उसमें क्या है, एक तरह से वैसे तो बहुत सारी रेटिंग्स होती हैं, लेकिन रेटिंग्स को आप दो भागों में बांटते हो। जो ऊपर वाला भाग है वो इन्वेस्टमेंट ग्रेड कहा जाता है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट ग्रेड मतलब आपकी जो एक रेटिंग है वो ऐसी है कि अगर कोई निवेशक यहां निवेश करेगा तो उसका निवेश सुरक्षित माना जाएगा। अब इसमें भी बहुत सारी कैटेगरीज होती है कि भाई वो कितना सुरक्षित है। तो भाई ग्रीस अभी ऑब्वियसली इसके बॉटम के थोड़ा नीचे है, लेकिन बहुत नजदीक है ग्रीस इसके। तो ये माना जा रहा है कि अगर ग्रीस एक बार इन्वेस्टमेंट वाले ग्रेड में आना शुरू कर देता है तो जिस प्रकार का निवेश ग्रीस को चाहिए अपने आर्थिक समस्याओं से, अपने आर्थिक संकटों से निकलने के लिए, वो उसको सरलता से मिल जाएगा। तो ये देखना है कि क्या कर पाते हैं मित्साकोविस साहब। हम आशा करते हैं कि वो ऐसा करने में कामयाब रहें और अपने देश को इस प्रकार के आर्थिक संकट से निकाल के वो ला पाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। यार ये जो आर्टिकल है ये भारतीय जनता पार्टी के एक प्रवक्ता ने लिखा है, गौरव भाटिया ने। और एक नीति के तहत मैं राजनेताओं द्वारा लिखे गए आर्टिकल नहीं पढ़ाता, खास तौर पे अगर वो राजनीतिक मुद्दों पर हो। एक आध बार मैंने अपवाद बनाया है केवल शशि थरूर के लिए, जब उन्होंने किसी बहुत ही नॉन राजनीतिक मामले पे लिखा है, जैसे विदेश नीति पर लिखा है, ऐसा कुछ लिखा है, तो उनको मैंने पढ़ाया है। लेकिन तब भी गौरव भाटिया का भी ये आर्टिकल मैं पढ़ाऊंगा। आप में से कई लोगों ने टीवी डिबेट्स में गौरव भाटिया को चीखम चिल्ली करते हुए देखा होगा, लेकिन वो नौकरी की डिमांड है कि उनको चिल्लाना पड़ता है। वास्तविकता में वो पढ़े लिखे आदमी हैं, सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, तो प्रवक्ता जो होते हैं, अगर आप उनको उनका प्रोफाइल देखें तो पढ़े लिखे ही होते हैं। हालांकि टीवी पे ऐसा लगता है कि ये कहां से आए हैं यार ये लोग सब, लेकिन सब एक दूसरे को गालियां देते रहते हैं। लेकिन अब राजनीति इस तरह की हो गई है, खास तौर पे टीवी पे राजनीति इस तरह की हो गई है, तो उसका कुछ कर नहीं सकते। लेकिन गौरव भाटिया का आर्टिकल आज मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं, इसकी राजनीति को मैं इग्नोर कर रहा हूं। काफी सारी राजनीतिक बातें भी उन्होंने लिखी हैं जहां पे ऑब्वियसली सरकार बहुत महान है ऐसा लिखा है, वो सारी चीजें हम छोड़ रहे हैं, वो हमारे काम की नहीं है। लेकिन यहां पे गौरव भाटिया ये कहते हैं कि भाई समान नागरिक संहिता जो भारत के प्रधानमंत्री या भारत की सरकार अभी लाने के बारे में निश्चित तौर पर विचार कर रही है, विधि आयोग ने उसके बारे में अनुशंसाएं मांगी हैं। कुछ दिनों पहले प्रधानमंत्री ने भी अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए काफी देर तक समान नागरिक संहिता के बारे में बात की। कुछ दो ढाई घंटे का उनका भाषण था प्रधानमंत्री का, जो अपने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को वो दे रहे थे। उस ढाई घंटे के भाषण में से मेरे ख्याल से पौना घंटा उन्होंने समान नागरिक संहिता पे बोला था। काफी देर तक उन्होंने इसके बारे में बातचीत की। तो निश्चित तौर पे सरकार जो है वो गंभीर है इस मामले को लेके, इस मामले को लेके सरकार आगे बढ़ने का सोच रही है। और ये भी कहा जा रहा है कि ये चुनाव के कारण भी ऐसा है, अगले साल चुनाव है तो सरकार को एक कोई बड़ा मुद्दा चाहिए। लेकिन गौरव भाटिया यहां पर इस आर्टिकल में क्या बताते हैं, गौरव भाटिया ये कहते हैं कि यार भारत में समान नागरिक संहिता का आइडिया जो है वो ऐसे अचानक से नहीं आया। वो ये कहते हैं कि समान नागरिक संहिता का जो मामला है वो हमारे एक इमेजिनेशन में, एक देश की संकल्पना में हमेशा से था, और वो उसके तीन स्रोत बताते हैं। तो बस मुझे आपको इस आर्टिकल में वो तीन स्रोत बताने हैं और कुछ नहीं बताना। बाकी तो ये विपक्ष ये करता है वो करता है जो उन्होंने लिखा है, ये सारी चीजें हम छोड़ देंगे, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी और बाकी पार्टियों पर आरोप लगाए हैं, उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो गौरव भाटिया यहां पे ये कहते हैं कि यार तीन चीजें हैं, तीन ऐसे मुद्दे हैं जो तीन ऐसे स्रोत हैं जहां से समान नागरिक संहिता का आइडिया भारत में निकलता है। वो तीन जगह क्या है? पहला है भारत का संविधान, दूसरा है संविधान सभा की चर्चा, और तीसरा है सुप्रीम कोर्ट के आदेश। और आप देखिए तो ये तीनों चीजें ऐसी है जिनको भारत में हम काफी वैध मानते हैं कि भारत के संविधान में जो लिखा है हम ये मानते हैं कि वो अच्छी चीजें हैं। आमतौर पे हम लोग हजार चीजों को लेकर असहमत हो सकते हैं भारतीय राजनीति में, लेकिन हम सभी इस बात को मानते हैं कि यार संविधान में जो लिखा है वो ठीक है, मतलब वो उसको उसका पालन करेंगे, भले ही वो सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो, किसी भी पक्ष के लोग हों, वो कहते हैं कि भाई संविधान की भावना का सम्मान करना चाहिए। ऐसे ही संविधान सभा के डिबेट्स हैं। ये मैं आप में से कई लोगों को पता नहीं कौन सी क्लासेस में मैंने बोला, I think इसमें ही बोला होगा, इस क्लास में कई बार बोलता हूं कि अगर आपको समय मिले तो संविधान सभा के डिबेट्स आप पढ़िए, हालांकि बहुत लंबे होते हैं, तो अगर समय मिले तो, या फिर कभी आप जब UPSC की तैयारी कर लें, सेलेक्ट हो जाएं, या कभी छुट्टी लें, ब्रेक लें, तो उन डिबेट्स को पढ़ना शुरू कीजिए। उन डिबेट से आपको समझ में आएगा कि वास्तव में जिस संविधान को अब हम इतना ऑब्वियस मानते हैं कि हाँ यार ये संविधान है हमारे पास, ठीक है, वो संविधान दरअसल बना कैसे था, उसको बनाने के पीछे किस किस तरह की चर्चाएं की गई थी। और ये आम लोग नहीं थे जो संविधान सभा की चर्चा करने वाले, संविधान सभा के जो सदस्य थे, ये आम लोग नहीं थे। ये सारे के सारे अपने क्षेत्र के जाने माने गणमान्य लोग थे। ये सारे के सारे उस जमाने के नेता थे जब नेता अच्छे लोग हुआ करते थे, है ना। ये मतलब अभी तो नेता अपराधी एक जैसे माने जाते हैं, लेकिन ये वो जमाना नहीं था। ये वो जमाना था जब नेता जो होते थे वो दार्शनिक होते थे, वो विचारक होते थे, समाज से जुड़े होते थे, उस प्रकार के नेता उस समय होते थे, ठीक है। और तीसरा, सुप्रीम कोर्ट के आदेश। तो यार सुप्रीम कोर्ट के आदेश का तो हम जानते ही हैं कि भाई भारत में बड़ी इज्जत की जाती है, सुप्रीम कोर्ट ने जो आदेश दे दिया उसकी हम इज्जत करते हैं। तो गौरव भाटिया का आर्ग्यूमेंट भी यही है यहां पर कि यार आप समान नागरिक संहिता का विरोध करने की बात करते हो, लेकिन आप ये देखो कि इन तीन सबसे इंपॉर्टेंट स्रोतों ने कहीं ना कहीं समान नागरिक संहिता की वकालत की है। कैसे, वो आगे बताते हैं कि यार भारत के संविधान के अनुच्छेद 44 में समान नागरिक संहिता की इच्छा व्यक्त की गई है। भारत का जो संविधान है वो आर्टिकल 44 क्या कहता है, एक बार देख ही लें क्या। चलिए, ऑनलाइन पढ़ाने के लाभ होते हैं, मैं हमेशा कहता हूं ऑनलाइन पढ़ाने के कुछ इस प्रकार के ये लाभ भी होते हैं जिसमें हम आ, ये हमेशा देख सकते हैं, इंटरनेट का हम हमेशा प्रयोग कर सकते हैं। एक बार आपको पढ़ा ही देते हैं कि आर्टिकल 44 जो है भारत के संविधान का वो क्या कहता है। हाँ जी, ये आप यहां पे देख पाएंगे ये क्या कहता है। The state shall endeavour to secure the citizen a uniform civil code throughout the territory of India. ठीक है, इसको हिंदी में भी देख लें तो भाई ये क्या है, अनुच्छेद 44 में क्या कहा गया है, सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता लागू करना सरकार का दायित्व है। यह स्पष्ट तौर पे आपके संविधान के अनुच्छेद 44 में कहा गया है कि सरकार जो है, आपका राज्य जो है, वो इस बात के प्रयास करेगा कि देश में सभी के लिए एक समान नागरिक संहिता लगाई जाए। ठीक है, अब याद रखिएगा आर्टिकल 44 जो है वो किसमें आता है, वो नीति निदेशक तत्व में आता है, जो आपके डायरेक्टिव प्रिंसिपल हैं, आपके नीति निदेशक तत्व में आता है। आप में से कई लोगों ने पॉलिटी पढ़ी होगी, कुछ ने नहीं भी पढ़ी होगी। तो यार नीति निदेशक तत्व वो चीजें होती हैं जो संविधान सरकार के लिए बाध्यकारी नहीं बनाता। संविधान ये नहीं कहता कि तुम्हें करना ही करना है, जैसे मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, वो बाध्यकारी है, आपको लगाने ही पड़ेंगे, आपको नागरिक को देने ही पड़ेंगे, उसमें आप अपवाद क्रिएट नहीं कर सकते। नीति निदेशक तत्व संविधान चाहता है कि आप करें, लेकिन आप अपने हिसाब से करें, अपने टाइम पे करें, है ना, आप अपने हिसाब से उसको करें जैसा आपको ठीक लगे। तो ये एक तरह का आदर्श है, एक तरह का विजन है जो संविधान आपके सामने प्रस्तुत करता है कि आप ये चीजें करें, पर आप पे कोई ऐसा नियम नहीं बनाता कि आपको करना ही पड़ेगा। लेकिन तब भी ये तो स्पष्ट होता है कि संविधान का इरादा है, संविधान की इच्छा है कि पूरे देश में एक समान नागरिक संहिता लागू हो। यह आर्टिकल 44 में सीधे सीधे तौर पर संविधान में कहा गया है। तो नीति निदेशक तत्व में ही सही, लेकिन संविधान इसको एक प्रकार की वैधता प्रदान करता है, एक प्रकार का एक प्रकार का आश्वासन देता है देश को कि भाई ये हम करेंगे कभी ना कभी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप संविधान सभा की डिबेट्स देखेंगे तो आप पाएंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, के एम मुंशी और आपके कृष्ण स्वामी अय्यर जैसे बड़े बड़े जो उसके सदस्य थे, जो उसके महान सदस्य थे, जो महान आप जिनको मानते हैं विधि के जानकार और संविधान के निर्माण में उनकी भूमिका को आप हमेशा अप्रिशिएट करते हैं, ऐसे लोगों ने हमेशा समान नागरिक संहिता का समर्थन किया। उन्होंने कहा कि यार नागरिकों के पर्सनल नियमों में भी, नागरिकों के जो व्यक्तिगत कानून है, निजी कानून भी जो हैं, उनमें भी धर्म के आधार पर कोई फर्क नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम जिस देश को बना रहे हैं वो धार्मिक आधार पर नहीं बना है। वो ये उनका उनका जो पॉइंट था वो हमेशा ये था कि भाई धर्म के आधार पर पाकिस्तान जैसा देश बनता है, हमारा देश धर्म के आधार पर नहीं बन रहा है। हमारा देश कोई हिंदू राष्ट्र नहीं है, कोई मुस्लिम राष्ट्र नहीं है, कोई सिख राष्ट्र नहीं है, हमारा देश किसी भी धर्म का राष्ट्र नहीं है, वो सबका राष्ट्र है। तो ऐसे देश में हमें धार्मिक नियमों को लेके चलना एक प्रकार से गलत चीज है और किसी भी तरह के पर्सनल लॉज जो हैं वो धर्म पे आधारित नहीं होने चाहिए। तो हमें उनमें एक रूपता लानी चाहिए, हमें ऐसा करना चाहिए, उसमें हम सरकार को बनाने चाहिए। उसमें अगर आपको विविधता लानी है तो आप ला सकते हैं, लेकिन सरकार को ही ये बनाने चाहिए, ये काम धर्म को नहीं दिया जा सकता। इस बात को लेकर बड़े बड़े जो संविधान सभा के सदस्य थे वो एकमत थे काफी हद तक कि इसको हमें ऐसे करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट पे आते हैं तीसरे स्रोत पे। सुप्रीम कोर्ट ने उन्नीस सौ पचानवे के सरला मुदगल केस में ये एक ऑब्जर्वेशन दिया कि यार हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, उन्नीस सौ पचानवे में सरला मुदगल केस था, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यार ये समान नागरिक संहिता का मुद्दा जो है, आपने उन्नीस सौ उनचास में कॉन्स्टिट्यूशन लिखा, उसमें आपने लिखा कि हम लागू करेंगे या फिर हमें करना चाहिए, तो उस उस समय छियालीस साल हुए थे संविधान बने हुए, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यार छियालीस साल से आपने इसको ठंडे बस्ते में डाल रखा है और ऐसा लगता है कि आप में से किसी का कोई मोटिवेशन नहीं है, आप में से कोई कुछ खास गंभीर नहीं है इसको लागू करने को लेके, जबकि ये आपके संविधान में ही लिखा हुआ है। तो आप इस मामले को इग्नोर करते आ रहे हैं, आप इस मामले को वरीयता नहीं दे रहे हैं, ये अपने आप में खराब बात है। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने सरला मुदगल केस में उन्नीस सौ पचानवे में कहा, ठीक है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने जो आपका न्यू यंग लॉयर्स एसोसिएशन वाला केस था दो हज़ार अठारह में, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे ये कहा कि यार देखो, निजी कानून, व्यक्तिगत कानून जो है, पर्सनल लॉज आपने बना रखे हैं, ठीक है, लेकिन किसी भी हद तक, किसी भी मामले में वो अगर मूल अधिकारों के अनुरूप नहीं है तो उनको बदलना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह क्लियर किया। और ये आपको, ये तो आप पॉलिटी अगर थोड़ी भी पढ़ते हो तो आपको पता ही है कि कोई भी कानून भारत के अंदर अगर मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है तो वो वैध नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को एक बार फिर दोहराया था, रीइटरेट किया था दो हज़ार अठारह के इस केस में कि यार अगर किसी भी तरह से ये आपके मूल अधिकारों के खिलाफ जाता है, मूल अधिकारों के विरुद्ध जाता है, तो इसको आपको उन, उन लॉज को आपको बदलना पड़ेगा। तो यहां पे गौरव भाटिया ये कहते हैं कि संविधान कहता है समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, संविधान सभा की डिबेट्स कहती हैं समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, आपके सुप्रीम कोर्ट के कम से कम दो जजमेंट तो मैंने बता दिए, वो कहते हैं कि समान नागरिक संहिता होनी चाहिए। तो यार आपका जो विरोध है वो विरोध बेसलेस है, वो विरोध जो है वो राजनीतिक है, ऐसा यहां पे गौरव भाटिया का आर्गुमेंट है। बस यहीं पर मैं इस बात को रोकता हूं। देखिए समान नागरिक, अभी कल किसी ने मेरे वीडियो पे कमेंट किया था कि सर आप निष्कर्ष नहीं बताते। यार क्योंकि मैं निष्कर्ष ऐसा नहीं कि नहीं बताता, आप में से कई लोग समझ जाते हैं मेरा निष्कर्ष क्या होता है। दो चीजें हैं कि यार एक तो निष्कर्ष बताना जो है वो वो अपने विचार थोपने जैसा होता है। अगर मैं आपको बता दूं कि समान नागरिक संहिता, मेरा अपना एक विचार है समान नागरिक संहिता पे, पर अगर मैं आपको बता दूं कि वो होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए तो ऐसा हो जाएगा कि मैं आप लोगों को फोर्स कर रहा हूं, आपको मजबूर कर रहा हूं कि जो मैं सोचता हूं वही आप सोचो। मैं आपको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बता रहा हूं। I think कल वाला आपको मैंने कल परसों आपको थोड़े इसके नुकसान बताए थे कि क्या नुकसान हो सकते हैं, आज आपको बता दिया अभी कहां कहां से पॉजिटिव आ रहा है, आप लोग अपना खुद का निष्कर्ष निकाल सकते हैं। और मैं हमेशा ये बोलता हूं कि सिविल सर्विसेज में वैसे भी आपका निष्कर्ष क्या है यह महत्वपूर्ण नहीं है, आपके आर्ग्यूमेंट्स क्या हैं ये महत्वपूर्ण है। अगर आप बस ये कहो कि समान नागरिक संहिता होनी चाहिए क्योंकि मुझे लगता है कि होनी चाहिए, तो वो गलत है, वो बहुत ही बेकार उत्तर है। अगर आप ये कहो समान नागरिक संहिता नहीं होनी चाहिए क्योंकि मुझे लगता है कि यह खराब चीज है, ये भी, या फिर मैंने व्हाट्सएप पे पढ़ा ये खराब चीज है, या फिर मेरे फलाना नेता ने कहा ये खराब चीज है, वो भी बेकार की बात है। यार आपके पास जिस पक्ष के तर्क हो आप उस पक्ष की बात करें, ठीक है। तो आ, समान नागरिक संहिता को थोड़ा और केयरफुली सोचे जाने की आवश्यकता है कि आ, क्योंकि एक हमारा बहुत विविधतापूर्ण देश है। देखिए कुछ आइडियाज ऐसे होते हैं जो सिंपलिस्टिकली अगर आप सरलीकृत तरीके से सोचो तो बहुत सही लगते हैं। जैसे मैं आपको इसका एक एग्जांपल लेता हूं, नदियों को जोड़ने का आइडिया जो आया था, जब आया था इसको बहुत तारीफ की गई थी कि ये तो कुछ नदियों में बाढ़ आती है, कुछ में सूखा पड़ता है, सबको जोड़ दो, सही है, बढ़िया आइडिया है, सुनने में सही लग रहा है कि नहीं लग रहा है, एकदम सही लग रहा है। लेकिन जब इसकी डिटेल्ड एनवायरमेंटल स्टडीज की गई तो यह पाया गया कि हर नदी का अपना पानी का स्रोत अलग होता है, हर नदी के पानी की प्रकृति प्रवृत्ति अलग होती है, हर नदी के पानी की सेलिनिटी अलग होती है, जो लवणता होती है, हर नदी के पानी का एक उसमें खनिज लवणों की मात्रा जो है वो अलग अलग होती है, बहुत सारी चीजें अलग अलग होती हैं। तो अगर इतनी सारी चीजें अलग अलग होंगी और हर नदी के अंदर एक इकोसिस्टम है, मछलियां रहती हैं, कुछ और जीव जंतु रहते हैं, वनस्पतियां होती हैं, तो अगर आप इनके पानी को मिलाओगे तो इस कदम को आप जल्दी से नहीं ले सकते, आपको सोच विचार के स्टडी करके तब लेना चाहिए। वही बात समान नागरिक संहिता पे है। सैद्धांतिक तौर पे इसका विरोध करने का कोई औचित्य नहीं है कि हाँ ठीक है, सबके लिए एक जैसे कानून होने चाहिए, लेकिन एक बार यह भी देखना चाहिए कि वो एक जैसे कानून जो हैं उनको लागू करने में किस तरह की समस्याएं आएंगी, क्या उससे कुछ ऐसे अधिकार हैं लोगों के जो छिन जाएंगे अगर ऐसे अधिकार हैं, और क्या ऐसे आ, मैं कहता हूं अहानि, देखिए अधिकार दो तरह के होते हैं, एक होता है हानिकारक अधिकार, जैसे ट्रिपल तलाक था, वो एक हानिकारक अधिकार है, वो अधिकार अगर किसी के पास भी है तो उससे हानि हो रही है, उसका छिनना जरूरी है, या एक से ज्यादा शादियां करने का अधिकार, या फिर जातिवाद करने का अधिकार, ये सारे, या जातीय आधार पर भेदभाव करने का अधिकार, ये अधिकार जो हैं अगर किसी के भी पास है, किसी भी धर्म के पास हैं, तो उनसे छिनने जरूरी हैं क्योंकि ये नुकसानदायक अधिकार है। लेकिन अगर किसी धर्म के पास ऐसे मान लीजिए अधिकार है कि भाई वो अपनी पसंद के कपड़े पहन सकता है, अपनी पसंद का खाना खा सकता है, तो मेरे ख्याल से ये ऐसे अधिकार हैं कि इनसे किसी का कोई नुकसान नहीं हो रहा, तो इन अधिकारों को बनाकर रखने में कोई बुराई नहीं है। तो इस पर और विचार करने की आवश्यकता है, इस पर और गंभीर और गहरा विचार होने की आवश्यकता है। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया हमारा समान नागरिक संहिता पे आज की छोटी सी चर्चा। इसके बाद हम आते हैं, अरे यार आदि पुरुष, ये एक ऐसा टॉपिक है <laughs> जिस पर मैंने पिछले पंद्रह दिन में इतने मीम्स और इतने आर्टिकल्स और इतने जोक्स और इतने वीडियो क्लिप्स और क्या क्या देखा है, जितना शायद मैंने आज तक जिंदगी में किसी फिल्म पे नहीं देखा होगा। और ये अब मैं नॉर्मली मैं फिल्में देखना पसंद करता हूं और मैं बहुत सारी फिल्में देखता हूं, खराब फिल्में भी देखता हूं मैं, ऐसा नहीं है, मैं अच्छी भी देखता हूं, खराब भी देखता हूं, क्योंकि खराब फिल्मों से भी आपको सीखने को मिलता है कि कैसी फिल्में नहीं बनानी चाहिए, तो या फिर क्या गलतियां होती हैं संदेश देने में। लेकिन पिछले पंद्रह बीस दिन से कम से कम, जब से ये फिल्म आई है प्रभास की, या ओम राउत साहब इसके डायरेक्टर हैं आदि पुरुष, और डायरेक्टर से भी ज्यादा चर्चा वो लेखक की हो रही है जिसने इसकी स्क्रिप्ट लिखी है और गाने लिखे हैं, मनोज मुंतशिर की, तो तो तब से इस फिल्म को लेकर विवाद चल रहा है। तो कई बार कुछ बच्चों ने भी पूछा मेरे से, सर आदि पुरुष पे आपका क्या विचार है, तो उनको मैंने यही कहा कि यार क्या बताऊं मैं आपको, मैंने एक तो मैंने फिल्म देखी नहीं, अभी तक देखी नहीं है, क्योंकि यार सिनेमा हॉल कैसे जाया जाए, तो सिनेमा हॉल तो मुश्किल होता है जाना, अभी इस पे ओटीटी वगैरह पे कहीं पर आई नहीं है ये, तो अभी मैंने देखी नहीं है, तो बिना देखे मैं क्या टिप्पणी करूं। लेकिन तब भी इतने सारे स्पॉयलर्स और इतनी सारी बातें इसके बारे में आ गई, तो लगभग पता चली गया कि क्या तकलीफ है, क्या प्रॉब्लम है इससे। तो यार आदि पुरुष को लेके थोड़ी बातचीत यहां पर आपके साथ करनी है आज मेरे को, क्योंकि आज इस पे संपादकीय आया है। एज अ पॉलिसी मैं वही पढ़ाता हूं जो एडिटोरियल्स में आता है। जैसे आज अमेरिका ने अपने यहाँ आरक्षण की जो पॉलिसी है उसको वहां की सुप्रीम कोर्ट ने रद्द किया है, बहुत बड़ी बात है, और मेरा अपना एक बहुत ही क्लियर विचार भी है इसको लेके, लेकिन ये मैं पढ़ाऊंगा तभी जब संपादकीय आ जाएगा, ठीक है, जो कि कल परसों तक आ जाना चाहिए इस पर निश्चित तौर पे। तो यार आदि पुरुष जो है इसमें क्या हुआ है, फिल्म के चित्रण और संवादों को लेकर विवाद हुआ है। जैसा कि हमें क्लियर है कि फिल्म में जिस तरह से दिखाया गया है ना, राम को जिस तरह से दिखाया, राम पे तो कम हुआ है, रावण को लेके विवाद हुआ है कि उसकी दाढ़ी दिखाई गई है, वो हथौड़ा चला रहा है ना, वो सांपों के ऊपर लेटा है, उसका पुष्पक वो विमान नहीं है, वो बाज पे बैठ के उड़ रहा है, जैसे गेम ऑफ थ्रोन्स टाइप का कुछ बनाया गया है इसमें। आ, कुछ ये भी मैंने देखा है कि इसमें कुछ नग्नता भी है अपेरेंटली। मैंने फिल्म नहीं देखी, मैं पहले ही आपको ये बता दूं कि विभीषण की जो पत्नी है उनको कुछ ऐसे अर्धनग्न कपड़ों में दिखाया गया है, जो कि जिससे लोगों की संवेदनाएं, लोगों की भावनाएं जो हैं वो आहत हुई हैं। सबसे ज्यादा विवाद जो मैंने सुना है वो मैंने सुना है हनुमान जी को लेकर, कि हनुमान जी से जिस प्रकार के डायलॉग बुलवाए गए हैं, जिस प्रकार के संवाद हनुमान जी को दिए गए हैं, वो बड़े बड़े स्तरहीन हैं। मतलब मैं खराब शब्द प्रयोग नहीं करना चाहता, लेकिन बड़े स्तरहीन संवाद हैं, कम से कम जो मैंने सुने, और कुछ क्लिप्स वगैरह भी ट्विटर पे मैंने देखे, तो मैंने फिल्म अभी तक नहीं देखी, मैं बार बार बता रहा हूं। तो उन संवादों को लोगों ने बदलने की भी बात कही कि हम उनको बदलेंगे, तो हनुमान जी बड़े स्तरहीन, बहुत ही घटिया किस्म के संवाद जो हैं हनुमान जी को दिए गए हैं बोलने के लिए। और कुछ तो बहुत ही जैसे सड़क छाप भाषा जो होती है उस तरह की भाषा में हनुमान जी से बात इस फिल्म में कराई गई है। तो यार सवाल जो आता है वो फिर से ये आता है कि रचनात्मक स्वतंत्रता जो है उसकी सीमा क्या होनी चाहिए? क्या उसकी कोई सीमा है या उसकी कोई सीमा नहीं है? रचनात्मक स्वतंत्रता जो है वो उसमें हम कहां पे आते हैं? अब देखिए, रचनात्मक स्वतंत्रता अपने आप में बड़ा विवादास्पद विषय है। कुछ धर्म, कुछ समुदाय, कुछ समाज, कुछ देश इसको लेके बहुत आहत होते हैं। जैसे बार बार यह कहा जा रहा है अगर ऐसी फिल्म हम पैगंबर मोहम्मद पे बनाते तो क्या शांति होती? ऑफ कोर्स नहीं होती, क्योंकि इस्लाम जो है वो अपने अपने जो मानने वाले हैं उनको एक बहुत ही, जिसको हम कहते हैं एक बहुत ही पवित्र जगह पे रखता है, और इस्लाम उनका चित्रण तक अलाउ नहीं करता। ये हर धर्म के नियम है। वहीं हिंदू धर्म उनका चित्रण अलाउ करता है। हिंदू धर्म ये कहता है कि भाई आप हमारे भगवानों की फोटो बना सकते हो, आप उसको बांट सकते हो, आप उनके वस्त्र जो है कभी किसी तरह के वस्त्र, कभी किसी तरह के वस्त्र इसमें दिखा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यह हर धर्म के अलग अलग नियम हैं और उन नियमों का सम्मान किया जाना चाहिए। हिंदू धर्म के भगवानों पर ज्यादा फिल्में इसलिए बनती हैं क्योंकि पहली बात तो भारत में ज्यादातर आबादी हिंदू है और हिंदू धर्म की कहानियों से लोग ज्यादा रिलेट कर पाते हैं। दूसरा कारण यह भी है कि हिंदू धर्म जो है उन पर कहानियां बनाने की स्वतंत्रता देता है और इसमें कोई आ, कोई गलत बात नहीं है कि भाई आप कुछ धर्म ये अलाउ करते हैं, कुछ धर्म नहीं करते, तो उसका हमें पालन करना चाहिए। जैसे मैं आपको बताता हूं कि आ, अमेरिका में किस तरह से होता है। एक बहुत ही बहुत ही शानदार सीरीज है, मतलब मैंने जितनी भी आज तक जीवन में सीरीज देखी हैं उनमें से मैं अब हमेशा बोलता हूं कि यार एक सीरीज जो है वो बाकी सबसे ऊपर है मेरे लिए, वो है House of Cards. House of Cards नाम की एक सीरीज है जिसके अगर आप देखना चाहते हैं तो पहले तीन सीजन देखिएगा बस, उसके बाद बेकार है। पहले तीन सीजन बहुत ही आइकॉनिक है उसके। तो उसमें यार एक दृश्य है जहां पर केविन स्पेसी का जो कैरेक्टर है, जो अमेरिका का राष्ट्रपति बना है, उसमें वो व्यक्ति चर्च में जाके क्राइस्ट पर थूकता है।
मैं सच बता रहा हूं, एक्चुअली ये सीन है उसमें कि वो क्राइस्ट पर थूकता है वो चर्च में जाके, और फिर वो मूर्ति गिर जाती है, ऐसा कुछ एक सीन है उसमें, बहुत सिंबॉलिक सीन है। वो फॉल ऑफ गॉड का आइडिया था कि भगवान को गिरा के अब वो नया भगवान बनना चाहता है, इस तरह का एक आइडिया था उसमें। लेकिन इस सीन को लेकर कोई विवाद नहीं हुआ, इस सीन को लेकर किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं हुआ, क्योंकि वो समाज जो है, वो धर्म जो है, उसको स्वीकार्य है कि भाई भगवान एक मानक है, आप अगर उनके उनका अपमान भी कर रहे हैं तो ठीक है, ये उसका मानक है। तो यहां पर सोचने वाली बात यह है कि रचनात्मक स्वतंत्रता जो है उसकी सीमा पर एक बार हमें चर्चा करनी पड़ेगी। मैं हमेशा कहता हूं रचनात्मक स्वतंत्रता के जो जो उसके समान स्टैंडर्ड नहीं हो सकते। अगर आप ये कहते हो रचनात्मक स्वतंत्रता के समान स्टैंडर्ड होने चाहिए तो आप गलत कहते हो। रचनात्मक स्वतंत्रता के स्टैंडर्ड वहां तक होने चाहिए जहां तक आपके देश की संवेदनाएं उसकी अनुमति देती हैं। अमेरिका में अगर वो चर्च में थूक भी रहा है तो ये आपको स्वीकार है, आप कर सकते हो। एक किसी मुस्लिम राष्ट्र में अगर आप पैगंबर का फोटो बनाते हो तो ये भी अलाउड नहीं है, तो ये आपको नहीं करना चाहिए। भारत में अगर आपको लगता है कि यार भगवान राम पे आप फिल्में सीरीज बना सकते हो, बनाइए, लेकिन उनसे ये मत बुलवाइए जिस तरह के संवाद आपने बोले हैं इस फिल्म में, वो मत बुलवाइए, तो इसका आपको सम्मान करना चाहिए। ये मेरा अपना व्यक्तिगत मत है कि यार रचनात्मक स्वतंत्रता का स्टैंडर्ड जो है एक तो यूनिफॉर्म नहीं हो सकता, वो अलग अलग होगा, उसके कायदे जो है वो अलग अलग होने पड़ेंगे। और अच्छा, एक चीज आ रही है कि कुछ कोर्ट केस चल रहे हैं कि इस फिल्म को बैन कर दिया जाए। मैं फिर से कह रहा हूं कि यार आपको, मैं फिल्मों के मामले में मैं सबको एक ही चीज कहता हूं, आपको अच्छी नहीं लगी आप मत देखो। मतलब इस इससे बड़ा और क्या आलोचना हो सकती है किसी फिल्म की। अगर एक फिल्म को ना देखना अपने आप में एक राजनीतिक स्टेटमेंट है कि यार आपने एक फिल्म बनाई, मैं इससे सहमत नहीं हूं, मैं इसको नहीं देखूंगा। आप आलोचना कीजिए, आप बुराई कीजिए, आप उसके बारे में लिखिए, आप उसके आप उसके खिलाफ लिखिए जितना आप लिख सकते हैं, आप उसके खिलाफ जो है माहौल बनाइए फिल्म के खिलाफ। जैसे एक जो ट्रेंड चलता है बॉयकॉट करो बॉयकॉट करो, मैं उसको भी गलत नहीं मानता, आप ये भी चलाइए, ये भी एक लोकतांत्रिक शक्ति है कि भाई मैं जनता हूं, मुझे पसंद नहीं है ये फिल्म, मैं इसके खिलाफ बॉयकॉट का ट्रेंड चलाऊंगा, बिल्कुल सही है, चलाओ। लेकिन यार प्रतिबंध लगाना, हर चीज में कानून को लेके आना कि कोर्ट आके इसको बैन कर दे, ये मेरे ख्याल से थोड़ा ज्यादा है। फिर ये फिर आप में और सऊदी अरब में ज्यादा फर्क नहीं रह जाएगा अगर आप फिल्मों को बैन करना शुरू कर देंगे। और यही स्टैंड मेरा हर फिल्म पे है, याद रखिएगा। ये स्टैंड मेरा आदि पुरुष पे भी है, ये स्टैंड मेरा केरला फाइल्स पे भी था। वो फिल्म कितनी भी भड़काऊ सही, जब अगर बंगाल ने उसको बैन किया तो मेरे विचार में पूरी तरह से गलत और असंवैधानिक तरीके से किया, उन्हें नहीं करना चाहिए था। ठीक है, तो ये एकदम क्लियर है। अब आते हैं एक और मुद्दे पर कि यार देखो पौराणिक कथाएं क्या होती हैं। देखिए पौराणिक कथाओं में और इतिहास में थोड़ा फर्क होता है।
इस बात को थोड़ा समझते हैं। इतिहास जो होता है वो कब हुआ हमको क्लियरली पता है। अकबर कब था हमको जानकारी है, महाराणा प्रताप कब थे, चंद्रगुप्त मौर्य कब थे, अशोक कब थे, आपको जानकारी है। आप उस समय की भाषा, उस समय की वेशभूषा, उस समय की संवेदनाएं आप उनमें डाल सकते हैं। यह बात है कि नहीं कि आप इमेजिन कर सकते हैं कि भाई अकबर के समय में लोग ऐसे दिखते होंगे, ऐसे वस्त्र पहनते होंगे, क्योंकि उस समय की पेंटिंग्स भी हैं, उस समय की चित्रकारियां हैं आपके पास, कुछ जगहों की लिपियां हैं, लिखा हुआ दस्तावेज मिलता है आपको, ठीक है। अगर चलिए हम इतना पीछे ना भी जाएं तो अगर हम 1960-70 के दशक की बात करें, जैसे अभी आप देखते हैं अभी भी कई बार फिल्में बनती है ना, जो थोड़ी अभी एक फिल्म मैंने सीरीज देखी थी Amazon पे, जुबली। जुबली में क्या था, वो एक कहानी दिखाई गई थी 1960-70 के दशक की, 60 के दशक की कहानी दिखाई गई थी भारत के सिनेमा की, 50-60 के दशक की एक्चुअली, जब भारत आजाद होता है तो अशोक कुमार कैसे बड़े स्टार बने थे, लगभग उसकी कहानी है, ठीक है। तो यार अब हम सबको पता है ना 1950 में कैसे कपड़े पहने जाते थे, किस तरह से लोग रहते थे, किस तरह के घर होते थे, तो आपके पास वो दस्तावेज है तो आप वो दिखा सकते हो। प्रॉब्लम आती है बेटा पौराणिक कथाओं के साथ, क्योंकि आपके पास वास्तविक डेटा नहीं है। अब भगवान राम जो हैं वो कैसे कपड़े पहनते होंगे, इसका आपके पास कोई दस्तावेज नहीं है ना भाई, क्योंकि हमारे लिए दस्तावेज क्या है, जो रामानंद सागर की रामायण में हमने देखा है ना, हम सबके लिए दस्तावेज वही है कि भगवान राम एक इस प्रकार का मुकुट लगाते होंगे, इस प्रकार का अंगवस्त्र पहनते होंगे। ये हम सबके दिमाग में एक इमेज आती है। वो इमेज किसने बनाई है? वो इमेज या तो राजा रवि वर्मा की पेंटिंग्स ने बनाई है, जो राजा रवि वर्मा ने सारे भगवानों की पेंटिंग बनाई, या तो उससे वो इमेज आई, या फिर रामानंद सागर ने जो रामायण बनाई थी, रामानंद सागर साहब की जो रामायण थी उससे ये इमेज आई हमारे सामने। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि कोई नया लेखक, कोई नया फिल्मकार कोई नई इमेज नहीं बना सकता? कोई नया पेंटर भगवान राम को किसी अन्य प्रकार के कपड़े नहीं बना सकता? पहना सकता है, निश्चित तौर पे ऐसा किया जा सकता है, इसमें कोई समस्या नहीं है, ऐसा आप कर सकते हो। क्योंकि राजा रवि वर्मा का भी इमेजिनेशन था ना यार ये, कि भगवान राम इस प्रकार के कपड़े पहनते होंगे, या फिर रामायण में रामानंद सागर ने भी इमेजिन किया होगा कि ये व्यक्ति ऐसा दिखता होगा, ये व्यक्ति इतना बड़ा होगा, इतना छोटा होगा, इसकी लंबाई कितनी होगी, ये तो आपने इमेजिन ही किया है ना, ये बात सही है। तो इस इमेजिनेशन को, इस आपके विचार को आप जो है बदल सकते हो, क्योंकि ये इतिहास में एक जगह स्थिर नहीं होती। तो रामायण की, अब जैसे रामायण की कहानी का आधुनिक प्रयोग बहुत सारी फिल्मों में किया गया है, बहुत सारी फिल्में आपको ऐसी दिखेंगी जहां पे रामायण की कहानी का आधुनिक प्रयोग किया गया है कि भाइयों में झगड़ा हो गया या कुछ ऐसा, किसी माता पिता ने एक भाई को निकाल दिया, दूसरे भाई ने सत्ता स्वीकार नहीं की, फिर पहला भाई वापस आया, उसने सत्ता स्वीकार की। ये कहानी जो है रामायण की, ये तो बहुत जगह यूज हुई है। आप देखेंगे रामायण की भी, महाभारत की भी आधुनिक संदर्भों में प्रयोग की गई है। जैसे एक फिल्म आई थी राजनीति, राजनीति की कहानी पूरी पूरी महाभारत की ही कहानी है।
लेकिन उसमें जो कैरेक्टर है वो जीन्स पहनता है, शर्ट पहनता है, नाम वो नहीं रखे गए हैं। आधुनिक दिन की राजनीति दिखाई गई है, लेकिन कहानी पूरी पूरी महाभारत की ही है, है ना। इस तरह से एक फिल्म और आई थी हम साथ साथ हैं, उसमें आप देखेंगे मुख्य चरित्र जो हैं वो वास्तव में रामायण जैसा ही एक पूरा माहौल दिखाया गया है कि माता ने कुछ लोगों के बहकावे में आके एक भाई को निकाल दिया तो दूसरे भाई ने शासन स्वीकार ही नहीं किया। ये रामायण की कहानी है, सीधा सीधा उसको आधुनिक करके दिखाया गया है। वो लोग गाने गाते हैं, वो लोग पिकनिक करते हैं। तो क्योंकि वास्तविक रामायण कैसी थी इस पर तो कोई भाई पौराणिक कथा है ना, इस पर कहीं कहीं हमको दस्तावेज तो मिले नहीं है, तो ये एक समझने वाली बात है। पर इसमें क्या होता है, इसमें सावधानी आवश्यक है। तो आप ये कर सकते हैं कि पौराणिक कथाओं को आप अपने तरह से उनकी व्याख्या कर सकते हैं, इसमें कुछ गलत नहीं है। लेकिन इस व्याख्या में अगर आप सावधानी नहीं बरतेंगे तो वो अपमानजनक लगेगा। आदि पुरुष के साथ प्रॉब्लम बेटा ये है, आदि पुरुष के साथ प्रॉब्लम ये नहीं है कि इन्होंने रामायण को एक अलग तरह से इमेजिन किया। रामायण को अलग तरह से इमेजिन करना बिल्कुल भी गलत नहीं है, आप कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। इनफैक्ट एक ए के रामानुजम का एसे है, एक ए के रामानुजम नाम के एक इतिहासकार हैं, उन्होंने बहुत ही शानदार एक एसे लिखा है, वो है 300 रामायण्स, 300 रामायणस। तो इसमें वो क्या बताते हैं, इसमें वो ये बताते हैं कि भाई रामायण जो है वो वास्तव में हर संस्कृति में अलग अलग तरह से देखी जाती है। तो आप जैसे हम जो हमने रामायण टीवी पे देखी है वो एक उत्तर भारत की रामायण है, आप दक्षिण भारत में जाएंगे रामायण अलग है, आप श्रीलंका में जाएंगे रामायण अलग है, आप वियतनाम में जाएंगे रामायण एकदम अलग है, आप कंबोडिया में जाएंगे रामायण एकदम अलग है, आप भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में जाएंगे रामायण एकदम अलग है। तो हर जगह की अलग अलग रामायण की कहानी है और ऐसी 300 कहानियों का संकलन उन्होंने बताया है। तो उन्होंने कहा कि भाई निश्चित तौर पे ये जो है इस कहानी के बहुत सारे प्रारूप हैं, बहुत सारे स्वरूप हैं, तो आप निश्चित तौर पे अलग स्वरूप बना सकते हैं, लेकिन इसमें भाषाई सावधानी जो है आवश्यक है, वरना वो अपमानजनक लगती है। मैं बार बार कह रहा हूं, इसको लेके एक इलियाड नाम के लेखक है, समाजशास्त्री थे, उनका एक कॉन्सेप्ट है सेक्रेड और प्रोफेन। सेक्रेड और प्रोफेन का कॉन्सेप्ट बेटा क्या होता है कि कुछ चीजें हैं जिनको हम पवित्र मानते हैं और प्रोफेन वो चीजें हैं, इसके लिए हिंदी शब्द अपवित्र है, लेकिन अपवित्र से हम मानते हैं गंदा, गंदा नहीं, कुछ चीजें पवित्र हैं और कुछ चीजें ऐसी हैं जो सामान्य हैं कि भाई ये सामान्य दिन है, ये सामान्य लोग हैं। भगवान राम जो आते हैं या रामायण की जो कहानी है वो सेक्रेड में आती है, ठीक है। तो ये सेक्रेड को आप, सेक्रेड की आपको हमेशा इज्जत करनी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट चीज है कि यार सेक्रेड का सम्मान जो है वो आपको किया जाना चाहिए और सेक्रेड को आप प्रोफेन की तरह मत दिखाओ। यहां अब जैसे यहां पे फिल्म के जो लेखक हैं वो क्या कह रहे हैं बार बार कि आ, हनुमान जी आम आदमी की तरह भी तो बात कर सकते हैं। तो मेरा तो वही विचार था कि भाई हनुमान जी जिस तरह से बात हम लोग करते हैं वैसे ही हनुमान जी भी बात कर सकते हैं, हमारे ही भगवान है, हमारी तरह बात कर सकते हैं। यहां पे आपने क्लासिक गलती क्या करी है, आपने एक सेक्रेड चीज को, एक पवित्र चीज को एक सामान्य चीज की तरह दिखाने की कोशिश करी है। ठीक है, तो इसके लिए प्रोफेन का आपको हिंदी में अनुवाद हर जगह अपवित्र मिलेगा, पर अपवित्र सही शब्द नहीं है। इसको हम कह सकते हैं पवित्र और सामान्य। कुछ चीजें पवित्र होती हैं, कुछ चीजें सामान्य होती हैं। तो पवित्र और सामान्य का की जो सीमा है इसको हमें नहीं लांघना चाहिए। तो हनुमान जी एक पवित्र कॉन्सेप्ट हैं, एक पवित्र चरित्र है उनका, उससे आप अगर सामान्य बातें कराएंगे उस चरित्र से तो फिर वो लोगों को नुकसान पहुंचाता है, वो लोगों को थोड़ा सा एक दुख पहुंचाता है। तो यहां पर इनसे गलती भी यही हुई है कि आपने रामायण को अलग तरह से इमेजिन किया, कोई बात नहीं, कोई कोई दिक्कत नहीं है, आपने पवित्र चीजों को सामान्य चीजों की तरह दिखाना शुरू कर दिया। आप मेकअप कैसे भी करते, लेकिन अगर आप उनके संवाद जो हैं वो पवित्र ही रखते, आप उनके संवाद जो हैं उनमें एक गरिमा बनाकर रखते, तो इस प्रकार का विवाद आपको देखने को नहीं मिलता। और निश्चित तौर पे नई कहानी के लिए नए मिथक प्रयोग होने चाहिए, उसमें कोई बुराई नहीं है। जैसे मैं इसका क्लासिक एग्जाम्पल मानता हूं लगे रहो मुन्ना भाई को। लगे रहो मुन्ना भाई अगर आप में से आप में से ज्यादातर लोगों ने देखी होगी, महात्मा गांधी के मिथक का, महात्मा गांधी के व्यक्तित्व का वो बहुत शानदार इस्तेमाल है। उसमें भी सामान्य भाषा प्रयोग की गई है, लेकिन वो महात्मा गांधी नहीं बोलते। आप देखेंगे सामान्य भाषा वो व्यक्ति बोलता है जिससे गांधी जी बात कर रहे हैं। वो तो बदमाश है, तो गुंडा है ना, वो जो व्यक्ति दिखाया वो तो क्रिमिनल है छोटा सा, संजय दत्त का जो चरित्र है इस फिल्म में। लेकिन महात्मा गांधी जो बात करते हैं वो गांधी जी की तरह ही बात करते हैं। महात्मा गांधी उससे सड़क छाप भाषा में बात नहीं करते। तो ये जो है सेक्रेड और प्रोफेन की सीमा को उस फिल्म में बहुत केयरफुली बचा कर रखा गया है, जो आदि पुरुष में लांघ ली गई है। तो इसीलिए आदि पुरुष को लेकर विवाद हुआ। तो बस यही इतनी सी मेरी मेरा जो एक सीमित समझ है बिना फिल्म देखे हुए, वो इतनी ही है। बाकी आप लोग फिल्म देखें या ना देखें आपकी चॉइस है, आप तय करें कि आपको इस फिल्म के बारे में क्या लगता है। ठीक है, चलिए तो यार थोड़ा समय ज्यादा लग गया ना इसमें, हाँ थोड़ा समय ज्यादा लग गया, चलिए कोई नहीं। तो भाई राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन नाम की एक संस्था को बनाने का ऐलान किया है कैबिनेट ने, लेकिन हो जाएगा अभी, ऐसी कोई बात नहीं है, कर लेंगे आसानी से, क्योंकि आखिरी वाला जो आर्टिकल है वो तो एक मिनट का है बस, कुछ है ही नहीं उसमें। तो राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन की को बनाने का निर्णय किया है कैबिनेट ने। यार देखो, हम लोग हमेशा ये जानते हैं कि भारत में उच्च शिक्षा के लिए बहुत नामी गिरामी संस्थान हैं, ये सबको पता है, सब लोग इस बात को जानते हैं, सब लोग इस बात से परिचित हैं कि यार हमारे यहाँ आईआईटीज हैं, बहुत आईआईएम्स हैं और मेडिकल कॉलेजेस हैं और बहुत शानदार हमारे यहाँ ह्यूमैनिटीज को लेके भी रिसर्च संस्थान है, बहुत बढ़िया बढ़िया। लेकिन तब भी अनुसंधान के मामले में, रिसर्च के मामले में हम दुनिया के शीर्ष देशों में नहीं आते।
हमारे यहां अभी भी आप देखोगे, अभी आपको कल ही मैं एनआईआरएफ की रिपोर्ट पढ़ा रहा था कि यार अभी भी हमारे यहां जो रिसर्च है वो एक तो केवल कुछ ही कॉलेजेस में होती है, इसके अलावा इवन आईआईटी जैसे कॉलेजेस में भी जो फोकस है वो पढ़ाने पर है, वो रिसर्च पर नहीं है। हमारे यहां कुछ ऐसे विशेष संस्थान बनाए गए हैं जहां पर रिसर्च करी जाती है, लेकिन तब भी ये जो एक जॉइंट काम होता है कि भाई पढ़ाना भी है बच्चों को और साथ के साथ रिसर्च भी करनी है, ये वाला जो एक परिपक्वता होती है कॉलेजेस की, यूनिवर्सिटीज की, वो भारत में अभी भी आपको देखने को नहीं मिलती, कम देखने को मिलती है, मतलब हमारे आकार के हिसाब से वो कम देखने को मिलती है। तो इसके लिए क्या किया है कैबिनेट ने, एक राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन बनाने का निर्णय किया है। ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत आएगी। तो यार अब इसमें ये क्या करे, इसमें होता क्या है भारत में अक्सर कि वैज्ञानिकों के पास कोई स्पष्ट दिशा नहीं होती, कोई स्पष्ट समन्वय नहीं होता। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो मैं मान लो आईआईटी कानपुर में एक वैज्ञानिक हूं, मेरा ही कॉलेज है, मैं उसकी बात कर रहा हूं। अगर मैं आईआईटी कानपुर में एक वैज्ञानिक हूं, मैं किसी एक मामले पर रिसर्च कर रहा हूं, जैसे आईआईटी कानपुर में जिन प्रोफेसर के अंडर मैंने अपना प्रोजेक्ट किया था जब मैं बीटेक कर रहा था, वो जो गंगा को साफ करने वाली जो समिति है उसके वो चेयरमैन हैं प्रोफेसर विनोद तारे थे, अब पता नहीं है कि नहीं है, लेकिन कुछ समय पहले तक वो उसके चेयरमैन थे। तो गंगा की सफाई को लेकर मान लीजिए आईआईटी कानपुर को एक प्रोजेक्ट दिया गया, उस पर वो प्रोफेसर काम कर रहे हैं कि भाई गंगा कैसे सा, का साफ होगी। अब हो सकता है कि नदियों को साफ करने को लेकर देश के अलग अलग विश्वविद्यालयों में और दस लोग प्रोजेक्ट कर रहे हों और दस लोग अनुसंधान कर रहे हों। क्या यह बेहतर नहीं होगा कि अगर इनके बीच में समन्वय स्थापित किया जाए कि यार मतलब क्योंकि नदी को साफ करना कोई आम बात नहीं है, सुनने में बड़ी सिंपल बात, बात लगती है, नदी तो है, कचरा मत डालो साफ हो जाएगी, ऐसे नहीं होता। नदी का अपना एक पूरा इकोसिस्टम होता है, नदी एक चलायमान चीज है, वो चलती रहती है, उसको साफ करना बहुत बड़ी चुनौती है, उसको साफ रखना बहुत बड़ी चुनौती है, ठीक है। तो और नदी यार मतलब हजारों किलोमीटर में फैली हुई है, अब कहां कहां लोगों को रोकोगे। तो अब क्या है, क्या ऐसा भी तो हो सकता है कि नदी को साफ करने के किसी एक मान लो जैविक एस्पेक्ट है उस पर हो सकता है कहीं और रिसर्च हो रही हो, उसका रासायनिक एस्पेक्ट है उस पर कहीं और रिसर्च हो रही हो, पर्वतीय क्षेत्रों में हम क्या करें उस पर कहीं और रिसर्च हो रही हो। अगर इन सारी रिसर्चेस को साथ में लाया जाए तो बेहतर परिणाम आएगा कि नहीं आएगा। तो ये जो समन्वय की कमी है, इसके लिए ये एक नोडल एजेंसी की तरह बनाया गया है राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन, ठीक है। तो ये एक जो समन्वय की कमी है इसको समाप्त किया जाएगा और अलग-अलग क्षेत्र में इसको मतलब अलग-अलग क्षेत्रों में जो रिसर्च हो रही है ताकि वो एक दिशा में आगे बढ़े और ज्यादा उपयोगी रिसर्च बने, उस दिशा में इसमें काम किया जाएगा। इस, इसकी कमी को समाप्त करेंगे। तो इसमें एक चीज और होगी यार, भारत में यूनिवर्सिटीज जो होती हैं वो हम हमेशा कहते हैं कि यार भारत में यूनिवर्सिटीज के पास फंड की बहुत कमी है, पैसे की बहुत कमी है। अक्सर ये कहा जाता है कि नहीं कहा जाता, अरे यार बड़े बड़े कैंपसेस, बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूट्स हैं वो भी फंड को लेके बड़े क्रंच में हैं, बड़े कम पैसे हैं उनके पास। वहीं अगर आप अमेरिका में जाएं तो आप देखेंगे कि ज्यादातर यूनिवर्सिटीज जो हैं वो अपनी फंडिंग खुद पैदा करती हैं। कैसे? क्योंकि वो इंडस्ट्री से रिसर्च प्रोजेक्ट लेती हैं।
कि यार उद्योग धंधों के सामने बहुत तरह की समस्याएं आती हैं, वो यूनिवर्सिटीज को देते हैं कि भैया आप इस पर रिसर्च करके हमें सॉल्व करके दो, और उसके लिए यूनिवर्सिटीज को भारी भरकम फीस मिलती है। तो ये रिसर्च प्रोजेक्ट्स जो हैं ये देना बहुत आवश्यक है और कई बार सरकार को भी आवश्यकता होती है। जैसा आपको मैंने बताया कि भाई गंगा साफ कर, करना है, ये प्रोजेक्ट आपने यूनिवर्सिटी को दिया, आपको भूकंप का अध्ययन करना है, ये आपने कहीं किसी और को दिया, है ना, आपको 5G लगाना है, ये प्रोजेक्ट आपने किसी विश्वविद्यालय को दिया कि भाई उस पर हमें क्या क्या चीजें बनानी चाहिए। तो एकेडमिक वर्ल्ड, आपका जो रिसर्चर वर्ल्ड है वो, आपका उद्योग जगत और सरकार के बीच जो है साझा लक्ष्य तय हो कि यार ये हमारे लक्ष्य हैं, इनकी प्राप्ति की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं, इनको हमें प्राप्त करना है, इनको पाना है और इन लक्ष्यों की तरफ हम इस तरह से आगे बढ़ेंगे और आपस में हम लोग संसाधन शेयर करेंगे, बातचीत शेयर करेंगे, ये हम करने का प्रयास करें, ये इसका एक महत्वपूर्ण प्रावधान है। तो इसके लिए क्या किया गया है, पांच साल में पचास हजार करोड़ का फंड इसके लिए किया गया है और साथ में इसको यह टारगेट दिया गया है कि इन पचास हजार करोड़ में से आधा फंड आपको निजी क्षेत्र से जुटाना है, यानी कि पच्चीस हजार करोड़ आपको सरकार देगी, बचा हुआ पच्चीस हजार करोड़ जो है वो आप जो है निजी क्षेत्र से प्रोजेक्ट्स लेकर आओ और आप अरेंज करो। तो एक तरह से ये टारगेट भी सेट किया गया है कि भैया आप जो है आधा फंड निजी क्षेत्र से लेकर आओ। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि बेटा देखो यूनिवर्सिटीज को मैं हमेशा ये कहता हूं कि सरकारें जो है वो सब कुछ नहीं कर सकती। ये ये इस एक चीज का रियलाइजेशन बहुत जरूरी है कि हर चीज हर सुविधा सरकार नहीं दे सकती, निजी क्षेत्र का निवेश आपको चाहिए ही चाहिए, ये होना ही पड़ेगा। आप कहीं पर भी देख लें, जब तक निजी क्षेत्र अब अपना पैसा नहीं लगाएगा वहां पे तरक्की होने की संभावना कम है। ऐसे ही विश्वविद्यालयों में अगर हम कहते हैं फंडिंग की कमी है तो ये फंडिंग की कमी को निजी क्षेत्र को भी पूरा करना पड़ेगा, निजी क्षेत्र को भी इसमें अपना महती योगदान जो है वो देना पड़ेगा। तो उस दिशा में भी ये एक महत्वपूर्ण कदम माना जा सकता है। इसको लेकर संसद में कानून लाया जाएगा और बिल लाया जाएगा और वो बिल जब पास होगा, जब चर्चा होगी तो और डिटेल्स आएंगी तो हम देखेंगे। अभी इसमें ऐसा प्रतीत होता है कि इसके प्रशासनिक पद जो हैं उन पर प्रधानमंत्री और भारत के जो भी विज्ञान और तकनीक विभाग के मंत्री हैं वो आसीन होंगे। तो यहां पर एक थोड़ा सा एक चुनौती आती है कि देखिए क्या होता है कि सरकार को कभी सरकार को जो है यह ध्यान रखना चाहिए कि इसकी स्वायत्तता सुनिश्चित रहे, कि ऐसा ना हो कि सरकार ये करे कि भाई हमारा जो एक मिशन है, हमारा जो एक एजेंडा है, सारी रिसर्च उसकी तरफ ही हो। ये नहीं होना चाहिए कि रिसर्च जो है ये ठीक है सरकार के मिशन की तरफ सरकार स्पेसिफिक प्रोजेक्ट लेके आए, वो सही बात है, उसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन बाकी रिसर्च को डिस्करेज करना, बाकी रिसर्च को जो है आप अगर हतोत्साहित करेंगे और आप ऐसा करेंगे कि यार हम बाकी क्षेत्रों में रिसर्च ही नहीं होने देंगे तो फिर वो एक खतरनाक चीज है। तो ये हमें देखना चाहिए कि यार इस पर निर्णय लेने की शक्ति जो है वो एकेडमिक लोगों के पास ही होनी चाहिए, वो सरकार या मंत्रियों या आईएएस अफसरों के पास नहीं होनी चाहिए। ये एक चीज है, इसका ध्यान रखा जाना आवश्यक है। ठीक है, बाकी ये एक अच्छा कदम है, बहुत ही सराहनीय कदम है। चलिए आज का आखिरी छोटा सा आर्टिकल। तो यार सिविल सेवाओं में भी एक प्रकार की लैंगिक सीमा देखी गई है। इंडियन एक्सप्रेस में आर्टिकल है, एक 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 आधी बात है उसमें बताने वाली, लेकिन मुझे लगा कि आप सब लोग सिविल सेवा के एस्पिरेंट हो, आप में से बहुत सारे लड़कियां हैं जो इस प्रोग्राम को देखती हैं, जो इससे जुड़ी हुई हैं, आप सब लोग आईएएस ऑफिसर बनना चाहते हो और मतलब बनोगे भी आप में से बहुत लोग निश्चित तौर पे। तो यार ऐसा नहीं है कि सिविल सेवाओं में जाने के बाद भी लैंगिक भेदभाव समाप्त हो जाता है। तो जैसे भारत में आईएएस के लिए बहुत वर्षों तक विवाहित महिलाओं को अनुमति ही नहीं थी कि अगर आपकी शादी हो गई है तो आप आईएएस नहीं बन सकते, अगर आप अविवाहित भी हैं तो आप आईएएस ज्वाइन करेंगे और जैसे ही आपकी शादी होगी आपको नौकरी छोड़नी पड़ेगी, क्योंकि ऐसा माना जाता था कि विवाहित महिला जो है वो प्रशासनिक पदों के लिए सूटेबल नहीं है, उसका ध्यान जो है, उसकी प्राथमिक ड्यूटी जो है वो घर परिवार संभालना है। ठीक है, हालांकि आगे जाके ऑब्वियसली ये नियम बदला गया, लेकिन ये आर्टिकल जो है इस प्रकार के बहुत सारे एग्जाम्पल्स देता है कि किस तरह से बहुत ज्यादा काबिल महिलाएं, बहुत ज्यादा जो है पढ़ी लिखी महिलाएं, शिक्षित महिलाएं, जो जिनको जो अर्थशास्त्र में दुनिया की शानदार यूनिवर्सिटी से पीएचडी किए हुए थी, ऐसी महिलाओं को भी आर्थिक विभागों में जो है अपॉइंटमेंट नहीं मिला। राज्य स्तरों पे अक्सर ऐसा देखा गया कि अगर महिलाएं आईएएस बनती भी थी तो उनको कलेक्टर नहीं बनाया जाता था, उनको जो है किसी विभाग का, और विभागों में भी खास तौर पे सॉफ्ट विभागों का, कुछ विभाग ऐसे माने जाते थे जो सॉफ्ट विभाग होते थे, जैसे जनजातीय कल्याण विभाग हो गया, महिला और बाल विकास हो गया, शिक्षा विभाग हो गया, ये ऐसे विभाग माने जाते थे जिनमें ज्यादा फील्ड वर्क नहीं है। तो ऐसे सॉफ्ट विभागों में महिलाओं को जिम्मेदारी दी जाती थी। बाकी जो बाकी विभाग जो होते हैं वो ऐसा माना जाता था कि ये पुरुषों के लिए है। तो आप देखेंगे आजादी के इतने साल बाद भी आप कहेंगे यार अब थोड़ा ना ट्रू है, अब तो आप देखो इतनी औरतें सेलेक्ट हो रही हैं, अब तो आप कलेक्टर देखना शुरू करोगे किसी भी राज्य में तो आपको कलेक्टर तो बहुत महिलाएं होती हैं अब यार, बहुत ही ज्यादा महिलाएं कलेक्टर्स हैं। इनफैक्ट सरकारें ये प्रयास करती हैं कि जो अब ज्यादा एक्टिव पद हैं उन पे कलेक्टर में महिलाओं को ज्यादा रखा जाए। भी कुछ समय पहले की बात है, दिल्ली में आ, सात जिले होते हैं शायद, सातों जिलों की डीसीपी महिला थी, हर जिले की एक डीसीपी होती है, हर हर जिले की डीसीपी एक महिला थी, तो मतलब सातों की सातों डीसीपी महिलाएं थी दिल्ली में। एक समय ऐसा आया था अभी कुछ वक्त पहले, ठीक है, उसके बाद कुछ लोगों का ट्रांसफर हो गया उनमें से ऑब्वियसली। लेकिन अभी भी आप देखेंगे तो एक भी आरबीआई गवर्नर महिला हमारे यहां नहीं हुई है।
कैबिनेट सचिव एक भी महिला आज तक भारत में नहीं बनी है। भारत की मुख्य आर्थिक सलाहकार आज तक एक भी महिला नहीं बनी है। तो निश्चित तौर पे हमारे पास इस प्रकार की महिला सिविल सर्वेंट्स हैं जो योग्य हैं, जो काबिल हैं, जिनमें वो क्षमता है कि वो ये पदे ये, ये जो पद है इनको ग्रहण कर सकती हैं। लेकिन निश्चित तौर पे एक कारण ये भी है कि हमने महिलाओं को जो बराबरी का अधिकार सिविल सेवाओं में देना शुरू किया है वो हाल ही में शुरू किया है। पिछले 15-16 साल से आप ये कह सकते हो कि महिलाएं बहुत बड़ी संख्या में सेलेक्ट हो रही हैं। तो शायद वो इतनी सीनियर बने कि वो आरबीआई गवर्नर, कैबिनेट सचिव, मुख्य आर्थिक सलाहकार वगैरह के पद तक पहुंचे, उसमें समय लगेगा। तो इस बात की बहुत आशा है, इस बात की मुझे बहुत आकांक्षा है कि निश्चित तौर पे अगले 20 साल, अगले 25 सालों में ऐसा हो जाएगा, मेरे जीवन काल में मैं ये देख पाऊंगा कि यार देश के जितने बड़े पद हैं उनमें जितने पुरुष होंगे उतनी महिलाएं भी होंगी। अब आप देखते हैं कि महिलाओं का बहुत बड़ी संख्या में चयन हो रहा है। अभी हाल ही में UPSC का रिजल्ट जो आया था उसमें 933 में से 320 लड़कियां थी, करीब 34% के आसपास लड़कियां इस बार सेलेक्ट हुई हैं, जो कि अभी भी एक तिहाई है, आधा नहीं है। आइडियली ये संख्या आधी होनी चाहिए, लेकिन तब भी पहले जब हम इत, इतनी कम महिलाएं होती थी कि आपको महिलाएं देखने को ही नहीं मिलती थी सिविल सर्वेंट्स में, अब उसकी तुलना में ये बहुत बड़ा एक फर्क है। पहली चार रैंक्स जो हैं इस बार महिलाओं की हैं और ये एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। और मैं आशा करता हूं कि आने वाले समय में ये जो उच्च पदों पे महिलाओं का अकाल है, जो महिलाओं को ये उच्च पद आज तक नसीब नहीं हुए हैं, ये आने वाले समय में बदलेगा। और हो सकता है आप में से ही कुछ लोग, जो लोग इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, आप में से ही कुछ लड़कियां कभी ना कभी ऐसे ये इन सब पदों को आसीन करें और कोई टीचर फिर पढ़ाए कि आप में से कोई जो है इस पद पर आसीन होने वाली पहली महिला बनी। तो ये हम लोग आशा कर सकते हैं कि आने वाले 20 साल 15 सालों में शायद महिलाएं जो हैं इन उच्च पदों तक पहुंच पाएं। चलिए, इतनी ही बात थी भाई आज की। आज के सवाल देख लेते हैं फटाफट। आ, क्या प्रश्न है भाई आज के? समान नागरिक संहिता की चर्चा संविधान में मूल कर्तव्यों में की गई है। मूल कर्तव्य है क्या? नहीं, मूल कर्तव्यों में नहीं की गई, नीति निदेशक तत्वों में की गई है, डीपीएसपी। तो इसीलिए यह आपका कथन गलत हो गया। इसको लागू करना सरकार के लिए बाध्यकारी है? बिल्कुल नहीं, नीति निदेशक तत्व जो है बिल्कुल बाध्यकारी नहीं होते। तो आपके दोनों कथन इसमें गलत हो गए। पहले क्वेश्चन में आपके दोनों कथन गलत हैं। आगे चलते हैं। राष्ट्रीय अनुसंधान संस्थान शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आएगा? नहीं, ये department of science and technology, विज्ञान व तकनीक विभाग के अंतर्गत आएगा। ठीक है, इसको पूरी फंडिंग सरकार प्रदान करेगी? नहीं, आधी सरकार देगी, आधी आपको निजी क्षेत्र से लानी है, यह आपको बताया। तो इसमें भी आपके दोनों कथन गलत हो गए। आज दोनों सवालों में आपके दोनों कथन गलत थे। ठीक है, चलिए, आज आपका जो सब्जेक्टिव प्रश्न है वो आदि पुरुष पर आधारित है। तो आस्था के मुद्दों का आधुनिकीकरण करने की सीमा होना आवश्यक है। आदि पुरुष विवाद के संदर्भ में इस कथन की व्याख्या कीजिए। मैंने क्लियरली आदि पुरुष विवाद के संदर्भ में लिख दिया है। इसका मतलब यह नहीं है कि आपको केवल आदि पुरुष प्रयोग करना है, आप किसी और चीज का भी प्रयोग कर सकते हैं, पर आदि पुरुष के बारे में बताना जरूर है आपको, ठीक है। आस्था के मुद्दा मुद्दों का आधुनिकीकरण करने की सीमा होना आवश्यक है। अब वो सीमा कैसे तय होगी, कहां तय होगी, क्या सबके लिए एक जैसी होगी या अलग अलग होगी, ये आपको सोचना है। आप इसमें बिल्कुल उन्मुक्त तरीके से अपने विचार दे सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है कि जो मैंने कहा आप उससे सहमत हो। हालांकि मेरे अपने विचार जो है, मैं बहुत सोच विचार के वहां तक पहुंचा हूं। ये कुछ ऐसे मुद्दे होते हैं जिन पे विचार बनाना आसान नहीं होता। मैं खुद बड़ा सोच विचार के वहां पहुंचा हूं। तो अगर आप सहमत हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप सहमत नहीं हैं तो आप अपने विचारों को भी क्लियर रखें कि भाई मेरा ये विचार है, है ना, उसको लिखने लायक बनाएं। ऐसा नहीं कि मुझे लगता है गलत है, मुझे लगता है सही है, ऐसा नहीं, क्लियर विचार होना चाहिए, है ना। ये आप अगर क्लियर है और क्लैरिटी है कि नहीं, इसका सबसे बड़ा टेस्ट होता है कि लिख के देख लो। अगर लिख पा रहे हो तो क्लियर है, नहीं लिख पा रहे हो तो क्लियर नहीं है और सोचने की आवश्यकता है। तो आप इस लेक्चर के कमेंट बॉक्स में आप वो विचार लिख सकते हैं, इसका उत्तर लिखने का प्रयास आप कर सकते हैं। चलिए, जाते जाते आपको फिर बता दूं कि भाई P2I से जुड़ने की भाई आज है लास्ट डेट। बार बार बताता हूं, प्रीलिम्स से लेके इंटरव्यू तक पूरी तैयारी कंप्लीट, जिसमें मेंस और इंटरव्यू की तैयारी दिल्ली में आपको वहां पर बिना किसी अतिरिक्त खर्चे के ये सब कुछ आपको मिल सकता है एजे लाइव कोड लगा के उनतीस नौ सौ निन्यानवे नहीं, अट्ठाईस नौ सौ निन्यानवे में। तो इस दाम पे आपको आज मिल रहा है। शाम छह बजे क्लासेस होती हैं, आज रात तक बस एडमिशन आप ले सकते हैं इसमें 30 जून तक। कोशिश कीजिए कि आज के आज जुड़ जाएं। एजे लाइव कोड लगाना मत भूलिएगा, उसी से आपको अट्ठाईस नौ सौ निन्यानवे का दाम मिलेगा। हिंदी में भी ले सकते हैं, अंग्रेजी में भी ले सकते हैं और बाइलिंगुअल भी आप ले सकते हैं, जो बैच चाहें आप वो ले सकते हैं, ठीक है। ऑप्शनल सब्जेक्ट, आप ये आठ ऑप्शनल हैं हमारे पास, आप इनमें से किसी से भी जुड़ सकते हैं जिससे आप जुड़ना चाहें। यहां पर भी एजे लाइव कोड लगाइए, तेरह नौ सौ निन्यानवे में आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। और मेरे साथ आपको जुड़ना है, चर्चा करनी है, इस क्लास की प्रेजेंटेशन चाहिए तो आपको आना पड़ेगा अतुल जैन UPSC गाइडेंस नाम के टेलीग्राम चैनल पे। अतुल अंडरस्कोर UPSC मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है और Atul dot Jain at the rate study I Q dot com मेरा ईमेल आईडी है और W W W dot study I Q dot com हमारे संस्थान की वेबसाइट है। इन तरीकों से आप, इन दो तरीकों से आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं और संस्थान की वेबसाइट पर जाके आप हमारे कोर्सेज इत्यादि के बारे में ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए, तो आ, मेरे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपसे मिलूंगा कल शाम चार बजे एक बार दोबारा, और मैं प्रयास करूंगा कि सोमवार से आपके इकोनॉमिक्स के लेक्चर्स जो हैं वो भी प्रारंभ हो जाएं। ठीक है, चलिए कल मिलते हैं। मेरे साथ आज जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.